Hello dear students, जैसा कि आप जानते हैं CA का प्रपोज स्कीम बताया गया है और वो अभी पब्लिक ओपिनियन के लिए खुला हुआ है। बच्चे उसको सुपरफिशियली देख रहे हैं, इसलिए कई जगह से मेरे पास क्वेरीज आ रही हैं कि सर हम जजमेंट ही नहीं ले पा रहे, ये अच्छा है कि हमारे लिए कैसा है, ऊपर ऊपर से दिख रहा है कि समय कम लगेगा, सब्जेक्ट्स कम हो गए हैं, तो इन डेप्थ समझ नहीं आ रहा। जैसे हम सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं वैसे आपको इंस्टीट्यूट का प्रपोज स्कीम पढ़ा रहे हैं, आपको अवेयर कर रहे हैं कि देखो उसमें क्या है, तो इम्पैक्ट आप खुद जज कर सकते हो। अभी ये पब्लिक पोल के लिए, ओपिनियन के लिए ओपन है, आप भी एज ए स्टेक होल्डर उनको कमेंट करके रिव्यूज सबमिट कर सकते हो। तो जितना आप जानोगे उतना आप चीजों को समझ के रिव्यूज डाल पाओगे। अभी हाथ में समय है तो हम सब मिलके रिव्यूज डाल सकते हैं, बट फ्यूचर में कुछ समय बाद हमारे हाथ बंध जाएंगे, फिर जो अथॉरिटीज डिसाइड करेंगे वो आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो मैंने अपने पुराने वीडियोस में पहले आपको समझाया था पूरा एक वीडियो में पूरा न्यू सिलेबस है क्या और बच्चों को स्विच करना है कि नहीं। दूसरा वीडियो में मैंने आपको समझाया था कि डिग्री के चार स्पेसिफिक ट्रेट होते हैं, अर्निंग लाइफ बढ़ जाए, स्पेशलाइजेशन आ जाए, रिकॉग्निशन मिले और ग्लोबली कॉम्पिटिटिव हम हो पाए। तो उस पे इंस्टीट्यूट इस नए सिलेबस से कैसे काम कर रहा है। फिर मैंने आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया कि there are five hidden facts जिसके बारे में खुलासा नहीं होने के कारण हम कमेंट करने के सिचुएशन पे नहीं है और इस पे नजर लोगों का जा नहीं रहा है। वो है एग्जाम टर्म दो होगा कि तीन, कब होगा, सिलेबस एक एक सब्जेक्ट का क्या होगा, क्योंकि अभी आप नहीं बता रहे हो, बाद में आप जो मन करे वो सिलेबस डाल दोगे तो हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा, सिलेबस भी अभी बताना चाहिए। मोड ऑनलाइन होगा कि फिजिकल होगा, कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर पे होगा, टीयर टू वालों का क्या होगा, टीयर थ्री वालों का क्या होगा, ओपन बुक होगा तो और एक रिस्ट्रिक्टिव ओपन बुक होगा तो कौन सा बुक्स, और हर सब्जेक्ट में रिस्ट्रिक्टेड ओपन बुक का फिर क्या मतलब है, जैसे कि फाइनल में ये अनाउंस हुआ है। और कोई टाइमलाइन नहीं है जिसमें इंस्टीट्यूट कभी भी आपका टाइमलाइन जो बनाते हैं उसमें आपका स्टडी पीरियड, रिवीजन पीरियड को कंसिडर नहीं करते हैं, वो बस एक गैप दे देते हैं आपको, बस उसमें सब कुछ करके आ जाओ। तो जो टाइमलाइन हम बनाते हैं उसके हिसाब से कहीं से भी अभी तक तो ये नहीं दिख रहा है कि आपके न्यू सिलेबस में आप जल्दी CA बन जाएंगे, बट ये जरूर दिख रहा है कि आपका आर्टिकलशिप एक साल पहले ख़त्म हो जाएगा, तो आपको एक साल का स्टाइपेंड नहीं मिलेगा। ऐसा तो समझ में जरूर आ रहा है, बट ये नहीं समझ में आ रहा है कि आपका एक साल पहले CA होगा कि नहीं। तो खैर हम लोग डीपली जा रहे हैं। इन इस वीडियो के सीरीज में मैं आपको एंड में एक मेरे तरफ का रिकमेंडेड सिलेबस और या स्ट्रक्चर आपको समझाऊंगा जो मुझे लगता है कि आना चाहिए, इस वीडियो में नहीं बट सीरीज ऑफ वीडियोस के एंड में आएगा। बट आज के सेशन में मैं बता दूं कि CA Foundation पे क्या असर है। उसके लिए CA Foundation का मैं कंपैरेटिव निकाल लेता हूं कि पहले हमारे फाउंडेशन में ये चार पेपर होते थे, जिसमें से दो मोस्ट स्कोरिंग पार्ट होता था बी सी आर और B C K, business and commercial knowledge. ये मोस्ट स्कोरिंग पार्ट होता था आपके सिलेबस का, जिसको आराम से क्रैक किया जा सकता था, इसमें भर के मार्क्स आ जाते थे। बट ये दो स्कोरिंग पार्ट ही हटा दिए गए। अकाउंट्स खाली अकाउंटिंग कर दिया गया, principle and practice of accounting को अकाउंटिंग कर दिया गया, business laws and B C K को सिर्फ बिजनेस लॉ कर दिया गया। इसमें बहुत सारे टॉपिक्स ऐड आने वा, ऐड होने वाले हैं, एडिशनल टॉपिक्स ऐड होने वाले। रीजन बीइंग कि अकाउंट्स इंटर में दो पेपर होता था, अब उसको एक किया गया, तो कुछ इंटर का अकाउंट्स यहाँ भेजा जाएगा। और लॉ भी फाइनल में अलग था, इंटर में था, अब फाइनल से लॉ हटा रहे हैं, तो इन फाइनल का कुछ टॉपिक इंटर में आएगा, तो इंटर का कुछ टॉपिक यहाँ पे घुसने वाला है। क्या क्या घुसेगा ये तो अभी क्लियर ही नहीं कर रहे हैं। तो आप बोल रहे हैं इसलिए मेरे को बता दीजिए प्रपोज स्कीम कैसा है, फिर बाद में आपको इंस्टीट्यूट बोल देगा कि हमने भाई रिव्यूज मांगे थे, आप लोगों ने दिए नहीं, तो भाई जो हमने सोचा वो सही है, आप आगे बढ़ जाइए, अब ये सब पढ़ लीजिए अंदर में, तो अंदर का चीज़ तो बता ही नहीं रहे, तो ये बड़ा हो जाएगा। एट the same time देखिए मैथ्स का नाम चेंज हुआ है तो उसमें कोई फर्क नहीं है, जो तीन चीज पहले था वो तीन चीज अभी भी है। और इकोनॉमिक्स भी आपका इंटर में भी एक इकोनॉमिक्स होता था, अभी F M and economics और फाइनेंस, तो इसमें भी एडिशनल टॉपिक्स आने की संभावना है। So that means this is going to be more voluminous. Paper pattern में कोई चेंज नहीं है, जैसा पहले था पेपर थ्री फोर पहले थोड़ा ऑब्जेक्टिव होता था, अभी भी ऑब्जेक्टिव है। पेपर पैटर्न में नेगेटिव मार्किंग पहले भी होते थे, वो अभी भी है, जस्ट ये कि पहले हर पेपर में चालीस ओवरऑल पचास लाना पड़ता था, अब हर पेपर में पचास लाना पड़ेगा। तो ये एक चैलेंज आ गया है, आपको हर पेपर में पचास परसेंट पास मार्क लाना पड़ेगा। एग्जाम बोल रहे हैं कि आप तीन बार दे सकते हैं साल में, इन कब कब अभी वो भी खुलासा नहीं है, कहीं ऐसा ना हो कि वो टाइम एक ऐसा हो जब हम क्लास ट्वेल्व का बोर्ड दे रहे हैं, तो क्लास ट्वेल्व का बोर्ड अप्रैल तक चल रहा है, तो उसके बाद अप्रैल के बाद तीन बार। नॉर्मली जो बच्चों को छः छः महीना का गैप मिलता है उसके जगह चार चार महीने का गैप मिलेगा, तो थोड़ा जो बच्चा एक बार पास नहीं हो पाया सेकंड टाइम छः महीना वेट करने की जगह चार महीना वेट करके थोड़ा सा दो महीना पहले निकाल सकता है, ये एक अच्छा चीज़ है। बट बाकी वॉल्यूम ऑफ जो सिलेबस है वो तो बढ़ने वाला है, बच्चे आपको मेहनत करना पड़ेगा और आपके लिए एक टाइम लिमिट डाल देगा, चार साल बाद इंस्टीट्यूट को फीस भी देना पड़ेगा फिर से। अगर आप सॉरी वैलिडिटी ऑफ रजिस्ट्रेशन में चार साल डाला गया from the date of registration, इस पे खुलासा अभी तक हुआ नहीं है कि क्या चार साल बाद हमें रिन्यू करना पड़ेगा कि चार साल बाद आपको रिन्यू करना अलाउ करेंगे ही नहीं, तो ये खुलासा यहाँ पे किया हुआ नहीं है। पढ़ के ऐसा लग रहा है कि चार साल बाद रिन्यूएबल नहीं है, कि चार साल में अगर पास नहीं कर पाए तो भूल जाओ, ऐसा पढ़ के लग रहा है।
बट हो सकता है कोई रिन्यूएबल क्लॉज इसमें आ जाए कि कोई चार साल तक पास नहीं कर पाया तो बाद में फिर से ट्राई करा जा सकता है। नॉर्मली क्या होगा ना, कोई चार साल तक अगर फाउंडेशन नहीं निकाल पाया तो फिर वो डायरेक्ट रूट से घुस जाता है, अगर ग्रेजुएट है तो शायद चार साल बाद वापस रिन्यू नहीं कर रहे हैं तो वो लॉजिक उतना मैटर नहीं करता मेरे को लगता है। बट एक ही चीज़ मैटर करता है कि वॉल्यूम ऑफ सिलेबस बढ़ने वाला है, स्कोरिंग पार्ट कम हो गया है, पास होने के लिए आपको पचास परसेंट लाना पड़ेगा, इस चीज़ को आपको जान लेना है। तो आपको स्टडी पीरियड फाउंडेशन के लिए जो मिलता है वो वैसे ही पहले भी मिले मिलता था, जो वैसा का वैसा ही मिलेगा, ठीक है। स्टडी पीरियड जैसे आफ्टर अपीयरिंग क्लास ट्वेल्व आपको रजिस्ट्रेशन का अपीयर इन फाउंडेशन का एग्ज़ाम के लिए बोला गया था कि आप after appearing class twelve appear कर सकते हैं, वो अभी भी appear in foundation after appearing class twelve जैसा है वैसा ही है। मिनिमम स्टडी पीरियड चार महीने का बोलते हैं, वो अभी भी है, वो उसमें कुछ भी नया नहीं, वो बोल्ड किया हुआ, but that rule is still there. But मेरा ये क्वेश्चन है कि चार महीने में आपको रगड़ के पढ़ना पड़ेगा, आप हल्के में पढ़ोगे तो फाउंडेशन नहीं निकलेगा। फाउंडेशन को एक तरह से कॉम्प्लिकेट किया गया है, थोड़ा टफ जानबूझ के बनाया जा रहा है, जिससे कि CA के बच्चे की छटाई हो जाए, जो मेहनत कर सक रहे हैं वही आगे जाएं। ये मैं आपको बता सकता हूँ फाउंडेशन पे इम्पैक्ट। सब्जेक्ट कम होने की खुशी बनाने की जरूरत नहीं है, डीप होने वाला एक एक सब्जेक्ट, इस चीज का ध्यान रखें, ठीक है। तो जो स्कोरिंग पार्ट है उसको थोड़ा कम किया जाए, तो डिटेल्स में चीजों को पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, तब आप फाउंडेशन निकाल पाओगे, निकाल सकते हो। पॉजिटिव चीज से ही बता रहा हूँ, फाउंडेशन से लग रहा है कि मेहनत करना पड़ेगा। हल्के वाले जो बच्चे हैं वो छट जाएंगे, जो एवरेज बच्चे हैं वो छट जाएंगे, जो मेहनत नहीं कर सकते वो छट जाएंगे। जिनका इलेवन ट्वेल्व में अच्छे से कंसेप्ट पे ग्रिप है और फिर पिकअप कर लिए ये एडिशनल टॉपिक्स, फटाफट रिवीजन कर लिया दो तीन बार, मॉक टेस्ट वगैरह सॉल्व कर लिया, वो फाउंडेशन ठीक निकाल देगा। बट जो हल्के में लेता है कि बस कर लेंगे कर लेंगे, उनका तो फाउंडेशन में दिक्कत आने वाला है इस न्यू सिलेबस में। आगे के वीडियोस में मैं आपको इंटर, फाइनल और आर्टिकलशिप भी बताऊंगा, और उसके बाद आपको बताऊंगा कि नया स्ट्रक्चर होना क्या चाहिए था, जो मुझे इंस्टीट्यूट से उम्मीद था वो कैसा होना चाहिए था, वो भी मैं आपको बताऊंगा। मैं शुक्रगुजार हूं अपने कुछ मेंटोर्स का जिन्होंने ऐसा मुझे मतलब गाइड किया ओवर the years. मुझे फर्स्ट टाइम ऐसा थॉटफुलनेस आया अंदर में कि मैं सिलेबस को भी एनालाइज कर पा रहा हूँ। मैं इतने साल के करियर में अभी तक मैं भी नॉर्मल क्या था कि बस सिलेबस पढ़ता था और उसको बोल देता ये आया ये नहीं आया। बट इस बार मैं थोड़ा सा और क्रॉस एग्जामिनेशन कर पा रहा हूँ। ये मेरे मेंटर्स का एक then है कि ओवर the period जब हम लोग बात किए, समझें सिलेबस कैसा होना चाहिए, करिकुलम क्या होता है, एजुकेशन क्या सिस्टम होता है, वो सब की नॉलेज मुझे ओवर the years मिली, तभी मैं इस बार कॉन्फिडेंस में बोल पा रहा हूँ। इसके पहले भी सिलेबस चेंज हुआ था, बट उसमें सिर्फ कंपैरिजन ही बता रहे, देखो बेटा ये पुराना ये नया, ये पुराना ये नया है। बट इस बार हम कंपैरिजन के बियॉन्ड जा रहे हैं, हम आपको बता रहे हैं इसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकता है, हम आपको और रिकमेंडेशन भी बताएंगे कि ऐसा इंस्टीट्यूट को करना चाहिए था। मेरा काम है बस आपको अवेयर करना, आप जाग जाओ, समझ जाओ। इसके बेसिस पर अभी भी इंस्टीट्यूट ओपन करके रखा हुआ है अपना पोर्टल को कि आप कमेंट कर सकते हो कि आपको क्या चीज़ में चेंजेस महसूस सही नहीं लग रहा, सही महसूस नहीं हो रहा, आप लोग उसके ऊपर रिस्पॉन्ड कर सकते हो। रिस्पॉन्ड करने से इंस्टीट्यूट आपका, आप अगर एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है तो आपका नाम काट देगा ऐसा नहीं है, ये मत सोचिएगा। रिस्पॉन्ड करने के लिए प्लान बनाइए, माइंडसेट बनाइए कि आप नहीं करोगे, आप नहीं आवाज़ उठाओगे, आपने अपनी बात अपने गार्जियन तक, अपने इंस्टीट्यूट तक नहीं पहुंचाओगे, कौन पहुंचाएगा? ठीक है, हम भी करेंगे as a stake holder, but आप भी अपना फर्ज निभाओ, आप अवेयर हो जाओ, फिर अपना ओपिनियन बना के आप भी फॉरवर्ड करो। ठीक है, चलिए मिलते हैं, सी यू.